नमस्कार प्रियसातियों मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं जोतिस और समधान हमारे यूटूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है आज मैं राशी रत्न के प्रेमियों के लिए बहुती शांदार विशेह लेकर के आया हूँ आज मैं आपको बताऊंगा रत्न और यंत्र का क्या कंबिनेशन है मालिया आपने शनी देव का रत्न नीलम धारन करके रखा है साती साथ में आप अपने गले में सनी यंत्र भी धारन करें तो किस प्रकार से उसके एफेक्ट होते हैं और किस प्रकार के लाब आपको जीवन में देखने को मिलते हैं इस विशे पर आज मैं चर्चा करूँगा लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाओं मैं आपको बता दूँ जोतिस के दुआरा अपने समस्त प्रकार की समश्याओं के समधान के लिए बहुत अच्छी स्रेणी के राशी रतन खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं मेरा फोन नंबर मेरा वोटसप नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं तो चलिए साथियों विशे में आगे बढ़ते हैं हमें रतन और यंत्र के कॉंबिनेशन को बहुत बारी की से समझना होगा और इसके बड़े स्तर पर लाब लिये जा सकते हैं साथि साथ में किन लोगों को ज़्यादा फाइदा करता है यह भी बताऊंगा साथियों रतन ग्रहे की शक्ति को बढ़ाता है ग्रहे की किरणों को सोक करके उसकी पावर को बढ़ाता है मालिया कोई ग्रहे आपका थी बाल्य अवस्ता में है कोई ग्रहे आपका थी वर्द अवस्ता में है पाप दरश्ट है पाप गरतरी योग में है पीडित है तो ऐसी अवस्था में जो ग्रहे आपकी कुंडली में राजियो कारक है उस ग्रहे का रत्न उसकी पावर को उसकी ताकत को बढ़ाएगा बात बहुत सीधी और साप सुत्री है लेकिन यंत्र यंत्र सब्द का अर्थ ही है कम मेहनत में ज़्यादा काम जिसकी साहिता से किया जा सके उसको यंत्र कहते हैं मोबाईल एक यंत्र है कैमरा भी एक यंत्र है पंका भी एक यंत्र है एसी भी एक यंत्र है मोटर साइकल एक यंत्र है मेहनत कम और काम ज़्यादा जिस बस्तू की साहिता से होता हो उसको यंत्र कहते हैं पूरु काल में हमारे डिशियों ने बहुत सोच समझगर के यंत्रों का निर्मान किया था यंत्र के द्वारा ग्रह की शक्ती को बांधा जा सकता है उसको इस्थाई किया जा सकता है अपने जीवन में इसलिए यदि आप मानिक रतन पहनते हैं उसके साथ में सूर्य यंत्र पहनने का फाइदा यह है कि रतन और यंत्र के कॉंबिनेशन से वह शक्ति आपके जीवन में इस्थाई होकर के काम करेगी, आई इस्थाई होकर के नहीए यदि ग्रह की शक्ती को पावर को बढ़ाएगा और यंत्र उस्षक्ती को आपके जीवन में इस्थाई करेगा जिससे ग्रहे की किरपा आपके उपर होगी और ग्रहे के जो दुस प्रभाव हैं उस ग्रहे के जो बैड इफेक्ट हैं वह कहीं न कहीं दूर होंगे और उस ग्रहे से संबंदित आपकी जनम कुंडली में वह अगर है जिन जन घरों का मालिक है जिस परकार से भी योकारख है जो भी आपकी जनम कुंडली में उस ग्रहे का काम है वहे प्रभाव को बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा तो साथियों यदि आप रतन धारन करते हैं तो जिस ग्रह का आप रतन पहनते हैं उस ग्रह का यंत्र भी आप पहनेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा काम ना करता है छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और चानल को करें, सबस्ट्राइब, नमस्कार